भाई और बेनों, पहले की सरकारों का देश की आविशक्ताओं और भावनाओं को नजर अंदाज करने का रवया आप बली भाती जानते थे अब करतारपुर कोरिडूर की बात ही ले लीजिए, अगर ध्यान गया होता तो आज हमारे गुरु नानक देव जी की भूमी हमारे देश में होती हिंदुस्तान का हिस्सा होती इसी तरह पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बंगला देश में ऐसे अनेक माँ भारती की संताने हैं जिनके साथ अत्याचार हुआ है हमारे इन भाईयों बहनों की पीड़ा पर भी किसी ने ध्यान नहीं दिया हम एक संकल्प के साथ नागरीकता कानून में सवसोधन का प्रस्ताव लाए है ये देश के उस संकल्प का हिस्सा है जिसके मुताबिक हम उन सभी लोगों के साथ खड़े रहेंगे जो कभी भारत का हिस्सा थे लेकिन 1947 में बनी परिस्तियों के चलते हमसे अलग हो गए अब अगर उनका आस्ता के आधार पर शोचन होता है तो उनके साथ देश को खड़ा होना जरूरी है इन सभी लोगों के हकों की रक्षा के लिए भारत हमेशा खड़ा रहेगा नाय और जीवन के उनके अधिकारों की रक्षा की जाएगी